नमस्कार, मैं दीपाली गहलोत और आप देख रहे हैं thenewsfifteen. Prayagraj में हुए हत्याकांड को लेकर पुलिस ने बड़ी जानकारी दी है। यूनाइटेड इंजीनियर कॉलेज के बीटेक फर्स्ट ईयर स्टूडेंट को laraib hashmi को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस की गिरफ्त में हाशमी ने कई बड़े खुलासे किए हैं। उसने पूछताछ के दौरान पुलिस को बताया कि वो पूर्वांचल के बाहुबली माफिया Atiq Ahmed का बहुत बड़ा फैन है। उसकी तरह नाम कमाना चाहता है, दबंग और बड़ा आदमी बनना चाहता है। यही वजह है कि उसने Atiq Ahmed की तरह सिर पर सफेद साफा भी बांधना शुरू कर दिया है। उसकी हत्या को लेकर वो बहुत ज्यादा दुखी था। वहीं पुलिस ने यह भी जानकारी दी है कि बीटेक के स्टूडेंट लारेब हाशमी के घर से पुलिस ने एक लैपटॉप भी बरामद किया है। लारेब के लैपटॉप और फोन से जो मिली जानकारी है वो बहुत चौंकाने वाली है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक लारेब के लैपटॉप से धर्म विशेषज्ञ वीडियो और फोटोज बरामद किए गए हैं। उसके लैपटॉप से मुख्य तौर पर यही दो चीजें पुलिस को बरामद मिली हैं। लैपटॉप से मिली दूसरी अहम सुरागों को लेकर जांच जारी है। इतना ही नहीं, पुलिस हिरासत में लारेब बहुत बेबाकी से जवाब देता हुआ पाया गया है। उसने यहाँ तक कि कहा है कि पुलिस पर कोई भरोसा नहीं है, ना ही उसे डर है। मैंने अपना पूरा बदला ले लिया है, अब मैं सुकून से सो सकूंगा। वहीं उसने पुलिस से पूछा कि क्या मेरा हश्र भाईजान की तरह होगा। सीधा सीधा उसका कहना था कि क्या उसका हश्र Atiq Ahmed के एनकाउंटर की तरह होगा, क्या उसको भी एनकाउंटर में उड़ा दिया जाएगा। वहीं पुलिस सूत्रों के मुताबिक उससे पूछा गया कि उसने बस कंडक्टर हरिकेश विश्वकर्मा पर चापड़ से हमला क्यों कर दिया। इस पर लारेब ने कहा कि मैं सरकारी बस से कॉलेज जा रहा था। बस में सफर के दौरान दस रुपए के टिकट को लेकर उसने मेरे दोस्तों के सामने मेरी बेइज्जती कर दी। उसने कहा कि तुम्हारे जैसे बहुत दाढ़ी वाले देखे हैं, ये बात मुझे बुरी लग गई, इसलिए मैंने सबक सिखाने के लिए उस घटना को लेकर अंजाम दे दिया और इस पर हमला कर दिया। मैंने इस घटना का वीडियो इसलिए बनाया ताकि इस बारे में लोगों को पता चल सके। इसके बाद पुलिस ने पूछताछ के दौरान वारदात को अंजाम लेते हुए भी बात की। उसने, उन्होंने पूछा कि क्या आपको इस वारदात को अंजाम देते हुए डर नहीं लगा था। इस पर उसने कहा कि हमें बहुत डरा कर रख लिया गया है, इसलिए ये काफिर कुछ भी बोल देते हैं, हमारे साथ जुल्म करते हैं, इसलिए मैंने उसको सबक सिखाने के लिए इस वारदात को अंजाम दिया है। सवाल ये बनता है कि आखिर लारेब कौन से बदले की बात कर रहा है? क्या ये बदला Atiq Ahmed की मौत का है या इस बदले के पीछे कोई आतंकी कनेक्शन है? क्योंकि चलती बस में एक स्टूडेंट के पास कैसे अचानक से हथियार आ गया और आखिर कहीं किसी के कहने पर तो ये कार्य नहीं किया गया है। इसके पीछे पुलिस अभी भी जांच कर रही है और इस पर जांच जारी है। ऐसी अपडेट्स के लिए देखते रहिए thenewsfifteen. धन्यवाद।